Hello students, Elite Studies Indore के इस पॉडकास्ट में आप सभी का स्वागत है। एमपीपीएससी प्रीलिम्स 2021 के विवादित प्रश्नों पर आपत्ति दर्ज करने के बाद आप सभी सोच रहे होंगे कि क्या अब कट ऑफ कम होगा। देखिए, ऐसा बिल्कुल नहीं है, कट ऑफ बढ़ भी सकता है। कारण क्या है? कारण यह है कि कुछ प्रश्न हालांकि डिलीट ज़रूर होंगे, लेकिन कुछ के उत्तर बदले जाएंगे और कुछ के एक से अधिक भी उत्तर सही माने जाएंगे। तो यह इशारा कर रहा है कि कुछ भी हो सकता है। लेकिन इस पॉडकास्ट के माध्यम से मैं कोशिश करूंगा कि आपको ठीक-ठीक यह बता सकूं कि कट ऑफ कम होगा या कट ऑफ बढ़ जाएगा। जो हमारे नए व्यूअर्स हैं, श्रोता हैं, उनके लिए मैं बता दूं कि इसके पहले भी हम दो पॉडकास्ट लेकर आए थे। इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकॉन पर क्लिक ज़रूर करिएगा, क्योंकि सबसे पहले सबसे सटीक सही अपडेट पाने के लिए आपको यह चैनल सब्सक्राइब करना, बेल आइकॉन पर क्लिक करना बहुत ज़रूरी है। देखिए, कल मैंने आपको बताया था कि कुछ ऐसे प्रश्न हैं जिनके दो उत्तर सही माने जाने चाहिए। तो तुर्रा कलंगी वाला प्रश्न आपका भारत सरकार अधिनियम 1935 वाला प्रश्न है, राज्य मानव अधिकार आयोग वाला प्रश्न है, फिशिंग और स्पूफिंग ये प्रश्न है। तो कुल चार प्रश्न मेरे अनुसार एक से अधिक उत्तर इनके सही होना चाहिए। तो इसका मतलब ये है कि जिन बच्चों के प्रश्न ये पहले से सही थे उनको तो कोई फ़ायदा नहीं होगा, लेकिन जिन्होंने दूसरे उत्तर लगाए हैं तो क्या होगा, अब ऐसे लोग भी प्लस फोर हो जाएंगे, मतलब चार प्रश्न बढ़कर उनके लेवल पे आ जाएंगे, मतलब आगे की ओर खिसक जाएंगे। अब अगली चीज़ क्या होगी? अगली चीज़ ये होगी कि कई प्रश्नों के उत्तर बदलेंगे, जैसे कि खजुराहो हवाई अड्डा बदलना चाहिए और मेरे अनुसार फास्फेट परीक्षण वाला भी बदलना चाहिए और print server versus network server वाला भी बदलना चाहिए। हालांकि इसको लेकर मैं श्योर नहीं हूँ, लेकिन मेरे अनुसार फाइल सर्वर होना चाहिए। अब ये क्या करेगा, ये कई बच्चों की मेरिट डाउन कर देगा, क्योंकि जिन बच्चों ने क्या किया है, पहले से ये लगाया हुआ है, तो वो उनके गलत हो जाएंगे पहले वाले, और जो नए बच्चे हैं उनके सही हो जाएंगे। तो ये ऐसे बच्चों को आगे लेकर आएगा। तो ये भी आपकी मेरिट की जो दशा है और दिशा है उसको थोड़ा सा क्या करेगा, परिवर्तित करेगा। और कुछ प्रश्न ऐसे हैं जो डिलीट होंगे, तो इस पर सभी का समान इफेक्ट पड़ेगा। लेकिन ये जिनके सही थे आयोग की उत्तर कुंजी के अनुसार, जो अभी काउंट कर रहे हैं कि मेरे 76 हैं, 78 हैं, लेकिन मान लीजिए अगर ये मुख्य चुनाव अधिकारी वाला प्रश्न डिलीट हो गया, या सत्यनारायण सिन्हा वाला डिलीट हो गया, या फिर वो एडमंड, माफ़ कीजिए आपका ये न्याय का सिद्धांत जो है एडमंड गजेटियर या प्लेटो जिन्होंने दिया है, तो अगर ये डिलीट हो गया तो जिनके ये सही उत्तर रहे होंगे वो क्या होंगे, घटकर नीचे पहुंच जाएंगे। तो कुल मिलाकर अगर देखा जाए, आपको याद होगा हमेशा से ही Elite Studies Indore Prince Sir का ये यूट्यूब चैनल जो भी भविष्यवाणी करता है आगे चलकर सही साबित हो जाती है। अब आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है, इसी यूट्यूब चैनल पर नीचे जाइए। जब मैं आपको एमपीपीएससी प्रारंभिक परीक्षा की तैयारी से संबंधित पॉडकास्ट बना रहा था, यानी 19 जून के पहले के जो पॉडकास्ट होंगे, उसमें आप देखिएगा कि मैंने कहा था कि ये मान के चलिए कि 100 में से 10 प्रश्न तो विवादित होंगे। तो कुल मिलाकर 10 प्रश्न हो गए, 4, 3, 7 और 3, 10 जो मैंने बोले हैं। तो ये 10 प्रश्न मान लीजिए कि आयोग की वजह से बच्चों के गलत हो गए, या ये 10 प्रश्न अगर सही होते तो बच्चे प्लस 10 होते, तो हम इन 10 प्रश्नों को निकाल देते हैं। अब हम मेरिट पर और कट ऑफ की बात कर रहे हैं। तो 100 में से 10 प्रश्न निकाल दिए तो कहाँ पहुँच गए, 90 पर पहुँच गए। अब कुछ बच्चे और हैं जिनको बहुत सारे प्रश्नों पर डाउट है, जैसे रामगढ़ रायगढ़ में डाउट है, छींट वाले प्रश्न पर डाउट है, किसी को अभी जो है वो एक प्रश्न और मैंने बोलना भूल गया, वो एक से अधिक उत्तर वाला आपका वो आ, कहना चाहिए जो बदला जाएगा मुझे लगता है वो आपका बी टू सी वाला है जो, तो बी टू सी ऑप्शन तो है नहीं वो नीलामी वाले में, लेकिन आपका जो है सी टू सी है, तो या तो इसके एक से अधिक उत्तर सही होंगे या फिर कहना चाहिए सी टू सी सही होना चाहिए। तो कुल मिलाकर ऐसे 10 से 11 क्वेश्चन हो गए, तो हम काउंट कर लेते कि ये बचे हमारे पास 90 या 89। अब 5-6 प्रश्नों पर और बच्चों को डाउट है, किसी किसी को तो कुल मिलाकर अगर सबके काउंट कर लें तो ऐसे तो 18-19 प्रश्न हो जाते हैं। चलिए मान लेते हैं सब मिलाकर 20 प्रश्न हो गए। अगर ये 20 प्रश्न बाकी के 80 प्रश्नों के जैसे पूछा जाता, वैसे ही जैसे ठीक ठाक प्रश्न पूछे गए हैं, तो कहीं ना कहीं बच्चे ये सोच सकते थे कि इन 20 प्रश्नों में से 10 प्रश्न तो हमारे सही हो सकते थे। तो मैं एक काम करता हूँ, 100 में से ये 20 प्रश्न डिलीट कर देता हूँ, ठीक है, इसमें सब एग्री होंगे। मान लेते हैं कि 80 प्रश्न सही सही पूछे गए, तो 80 नंबर तो हमारे आने चाहिए थे, कहने का मतलब 80 प्रश्न तो सही होने चाहिए थे। चलिए आप कहेंगे कि कभी 80 में से 80 प्रश्न कैसे सही हो सकते हैं, तो एक काम कर लेते हैं कि 5 प्रश्न और मान लेते हैं कि आपसे गलती होगी होगी। तो यहाँ पर 10 से 11 प्रश्न तो साफ-साफ दिख रहा है मेरे अनुसार कि एमपीपीएससी ने इनको पूछने में गलती की है, उत्तर कुंजी में गलती की है, इसमें बदलाव संभव है और ये मेरिट को मैनिपुलेट करेगा, कट ऑफ को परिवर्तित करेगा, ऊपर नीचे जाएंगे। अभी बच्चे जो अंदर हैं वो बाहर हो सकते हैं, जो बाहर हैं वो अंदर हो सकते हैं। लेकिन यहाँ पर ध्यान देने वाली बात है कि 11 प्रश्नों को हटा दिया और 7-8 प्रश्न हटाए तो 20 प्रश्न हट गए। मतलब हमारी मेरिट जो है, हमारे जो प्रश्न सही होने चाहिए थे वो 100 में से 80 होना चाहिए थे, लेकिन 5 और मान लिए कि 5 भी आपने गलत कर दिए। तो देखिए एमपीपीएससी ने कितना भी ख़राब प्रश्न पत्र बनाया हो, कैसे भी विवादित प्रश्न पूछे हों, लेकिन आप ये तो नहीं कह सकते कि 80 प्रश्न अच्छे नहीं हैं। निश्चित रूप से 80 प्रश्न अच्छे हैं उसमें, क्योंकि हम टीचर हैं, एक्सपर्ट हैं, हमसे तो कुछ छुपा है नहीं, आप सभी समझते हैं, और आपसे भी कुछ नहीं छुपा है क्योंकि आप सभी भी पढ़ने वाले, मेहनत करने वाले अभ्यर्थी हैं। तो 75 मान लीजिए, तो इसीलिए मैंने कहा था कि जो कट ऑफ आपका जाएगा वो 75 से 2 प्रश्न नीचे ले लीजिए या 2 प्रश्न ऊपर ले लीजिए, तो वो 75 से 73 हो सकता है या फिर वहाँ पे आपका 77 तक हो सकता है। तो ये आपका जनरल का कट ऑफ था। अब जो भी परिवर्तन होगा आप ये देख लीजिए कि वो मिला-जुला परिवर्तन होगा, क्योंकि दो आंसर जिनके सही होंगे तो कुछ बच्चे जिनके मार्क्स कम हैं वो थोड़े से आगे खिसकेंगे, जिनके उत्तर बदलेंगे कुछ नीचे चले जाएंगे, कुछ ऊपर आ जाएंगे, डिलीट होंगे तो इसका भी फ़र्क पड़ेगा। तो कहीं ना कहीं आप ये कह सकते हैं कि मेरिट जो पहले 80 प्लस बताई जा रही थी वो तो नहीं है। जिन बच्चों के 87 काउंट किए थे, 85 काउंट किए थे, किए थे, 83 काउंट किए थे, वो सब आपके 80 के आसपास आ गए हैं। अब 80 के आसपास आ गए हैं कौन? जो 80 प्लस हुआ करते थे, और जो 80 के आसपास थे, 78 थे, 79 थे, वो 75 के अंदर आ गए हैं। तो कुल मिलाकर अगर कट ऑफ पर इसका फ़र्क देखा जाए तो ये है कि कट ऑफ आपका ज़्यादा तो नहीं होगा, बल्कि आपत्ति दर्ज कराने से जो आपका कट ऑफ पहले 80 प्लस हो रहा था वो अब कम होके 75 के आसपास रहेगा, जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया था। अब आप इसे मेरी दूरदर्शिता कह सकते हैं, या आप ये भी कह सकते हैं कि मैं अपने मुंह मियाँ मिट्ठू बन रहा हूँ, एक मुहावरा है। लेकिन अब आप एक बार, दो बार, चार बार, दस बार, लेकिन जब किसी व्यक्ति की बात हर बार सही होते देखते हैं तो फिर कम से कम इतना तो हक दे, दे ही सकते हैं कि कोई व्यक्ति अपने बारे में ये बोल सके कि हाँ मेरी बात सही हुई। तो मेरा कहना वही था कि 10-11 प्रश्न तो एमपीपीएससी के पेपर में गलत होंगे ही होंगे। 90 मान के चलिए आप, 90 से आपको फाइट करना है। तो 90 में से और मान लेते हैं कि 8-10 प्रश्न आपने गलत कर दिए, स्पष्ट नहीं थे, अभाव था तथ्यों का, चीज़ों का, और पाँच प्रश्न प्लस कर लिया। तो मेरा मानना यही है कि कट ऑफ जो है आपका वो 75 के आसपास ही रहेगा। और एक बार फाइनल आंसर की आने दीजिए, मैं एक बार और आपकी तसल्ली के लिए, खुशी के लिए सर्वे करके, फैक्ट्स का एनालिसिस करके फिर बना दूंगा। तो 75 जो आपके आसपास हैं, 73 से 75, 77, मतलब 73 प्लस वाले बच्चे जनरल के, वो मेरी तरफ से अभी अश्योर्ड हैं कि वो मेंस लिखेंगे। और जो बच्चे ओबीसी के 70 प्लस हैं वो मेरी तरफ से अश्योर्ड हैं कि मेंस लिखेंगे। एससी का मैंने बताया ही था कि जो बच्चे 67 प्लस हैं वो बच्चे अश्योर्ड हैं, 67, 68 वाले। और इसी तरह से एसटी वालों का भी मैंने बताया था कि आप थोड़ा सा और आ जाइए 63, 64 तक। तो एक बार मैं अभी फाइनल आंसर की आने दीजिए, तो मैं बिल्कुल आपको पेपर पर लिख कर स्क्रीन पर चला दूंगा कि एग्जैक्ट कट ऑफ क्या रहेगा। ये जो अंदाज़ा है इसको भी फिक्स कर दूंगा बिल्कुल। ओके स्टूडेंट्स, और ये भी याद रखिएगा कि मैंने कितने प्रश्न कहे हैं, दो उत्तर वाले, उत्तर कितनों के बदलेंगे, कितनों के डिलीट होंगे, तो ये भी आगे चलकर आप सभी को देखना है। तो फ़िलहाल यही है कि मैं फिर वही कहूँगा कि जो बच्चे हैं वो ना उम्मीद ना हो। एक बहुत अच्छा कहना चाहिए लाइनें हैं, वो देखते हैं, पढ़ते हैं थोड़ा सा, फिर बात करते हैं। ये लाइनें देखिए आप, क्या लिखा है, बिना प्रयास के सिर्फ नीचे गिर सकते हैं, ऊपर नहीं उठ सकते। यही गुरुत्वाकर्षण का नियम है और यही जीवन का भी। ये लाइनें मुझे बहुत अच्छी लगती हैं और आपने देखा होगा अक्सर जब मैं अपने स्टेटस पर अपडेट करता हूँ, करता ही रहता हूँ, क्योंकि कुछ लाइनें ऐसी होती हैं जो वाकई में जो जीवन की लाइफ की रियलिटी है, जो स्ट्रगल है, उसको बताती हैं। कितना बढ़िया लिखा है कि बिना प्रयास के सिर्फ नीचे गिर सकते हैं, ऊपर नहीं उठ सकते। तो आप जहाँ हैं अभी, वहाँ से अगर आपको आगे जाना है तो प्रयास करना पड़ेगा, कोशिश करनी पड़ेगी, आपको हारना नहीं है। इसमें से बहुत सारे बच्चे ऐसे होंगे जिनका दूसरा अटैम्प्ट रहा होगा, तीसरा अटैम्प्ट रहा होगा, किसी का चौथा पांचवा भी हो सकता है, लेकिन कहीं ना कहीं कमी हमारी ही थी, हमारी कोशिश में ही कमी थी। क्यों? क्योंकि पहले आपके जब 40-45 नंबर आ रहे थे, वहाँ से आप कोशिश करते करते 60 तक आ गए। अब जब 60 तक आ गए तो फिर आप 70 तक आने लग गए। तो कहने का मतलब यही है, मैं अक्सर समझाता हूँ, क्योंकि जनरली बच्चे मुझसे बोलते हैं सर आप पहले नहीं मिले, आपने पहले मार्गदर्शन नहीं किया, काश मैं आपसे पहले बात कर लेता, पहले मैं आपकी क्लास ज्वाइन कर लेता, आपकी टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर लेता। ऐसे सैकड़ों मैसेजेस हैं। और किसी को अगर झूठ लगे तो मैं डंके की चोट पर बोलता हूँ कि मैं उन बच्चों के नंबर दे दूँगा, आप बात कर सकते हैं उनसे। सैकड़ों बच्चे अनगिनत और मैंने तो हमेशा कहा कि मैं सिर्फ व्हाट्सएप के ऊपर ऊपर के स्टेटस सब लगाता हूँ, जो मैसेजेस होते हैं रात भर जो मैसेज आते हैं वो तो मैं देख भी नहीं पाता हूँ। तो मैं यहाँ पर सिर्फ ये कहने की कोशिश करता हूँ कि हम हमेशा कि ना आपके हार्ड वर्क में कमी है, ना आपके स्मार्ट वर्क में कमी है, आपकी मेहनत में कोई कमी कसर नहीं है। बट एक चीज़ जो हमेशा आपको परेशान करती है, जिसकी वजह से आप हमेशा मेरिट में दो चार नंबर से बाहर हो जाते हैं, चाहे वो प्री हो, चाहे वो मेंस हो, चाहे वो इंटरव्यू हो, वो है एक सफल मार्गदर्शन। मार्गदर्शन का होना एक अलग बात है। पिछले दस बारह सालों में ऐसे सैकड़ों बच्चे, और ईश्वर की दया है, आप सब लोगों की दुआएं हैं कि एमपी में, मध्य प्रदेश में, पूरे बावन जिलों में शायद ही ऐसा कोई ज़िला होगा जहां पर Elite Studies Indore Prince Sir का पढ़ाया हुआ छात्र सेवा में ना हो, सरकारी अफसर ना हो, सरकारी नौकर ना हो। तो मैं आपको बता दूं कि कहीं ना कहीं अगर आप गवर्नमेंट सर्विस में जाना चाहते हैं, गवर्नमेंट सर्वेंट्स बनना चाहते हैं, तो उसके लिए आप सभी को ये देखना पड़ेगा कि क्या काबिलियत होना चाहिए, क्योंकि सरकारी नौकरी जो है वो कोई ऐसा हंसी खेल वाला मामला नहीं है कि आप पढ़ाई को हंसी मजाक में लेते रहें, बस जब एग्ज़ाम की डेट आ जाए तब महीने डेढ़ महीने मेहनत कर ली और आपने सोचा कि अब सिलेक्शन हो जाएगा। अगर ऐसा होता होता तो ये लाखों बच्चे लाइन में क्यों लगे होते। और ये बताइए कि अगर Elite Studies Indore Prince Sir के मार्गदर्शन में कमी होती तो आपने देखा होगा कि ना तो मैं कभी स्क्रीन पर लाइव आता हूँ, मतलब फेस टू फेस बात करता हूँ, ना मैं कभी किसी बच्चे से मिलता हूँ, उसके बावजूद भी सिर्फ उसको फ़ोन पर गाइड करता हूँ, बता देता हूँ, क्योंकि समय ही नहीं है। मैंने हमेशा कहा कि मैं जितने समय में आपसे मिलूँगा उतने समय में अपना कोई काम कर लूँगा, पेपर बना लूँगा, मैं कोई लेक्चर ले लूँगा। जो काम फ़ोन से हो सकता है उसको मिलकर क्यों करना। जब बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है बातें तब हम मिलते हैं। और वैसे तो अभी कोरोना के पहले तक हम साल में एक एक बार गेट टुगेदर रखते ही थे, जहाँ पर बच्चों की ये शिकायत दूर हो जाती थी कि सर मिलते नहीं हैं, सर बात नहीं करते। एक दिन हम मिलते थे साल में, सभी को बुलाते थे। तो फिर से वही कोशिशें हैं, उसी क्रम में हैं। और आप सभी बच्चे जो भी Elite Studies Indore Prince Sir की कक्षाएं, नोट्स, टेस्ट सीरीज हिंदी और अंग्रेजी माध्यम में प्राप्त करना चाहते हैं, हमारे नंबर nine six eight double five seven zero seven one two पर आप हमें व्हाट्सएप करें। जो भी बच्चा प्रिंस सर की online classes, notes, test series join करेगा उसको प्रिंस सर से बात करके पूरी रणनीति समझने सीखने का अवसर मिलेगा। समय समय पर स्ट्रेटजी को रिव्यू करा जाएगा और सिर्फ आप ये यकीन मानिए कि ये मार्गदर्शन का ही कमाल है कि बहुत सारे बच्चे सिर्फ स्ट्रेटजी में, मार्गदर्शन में बदलाव करके क्या करते हैं, सफलता को पा लेते हैं। लेकिन उसके लिए बहुत सारी चीज़ें हैं। आपके पास अच्छा कंटेंट होना चाहिए, आपके पास सब्जेक्ट्स की अच्छी समझ होना चाहिए, कैसे फैक्ट्स रटते हैं, समझते हैं, कैसे लिखते हैं, बहुत सारी बातें होती हैं। क्योंकि हर बच्चे की एक अलग-अलग काबिल काबिलियत होती है, स्ट्रेंथ होती है, वीकनेस होती है। जब तक आप पर्सनली बात नहीं करेंगे, सभी के ऊपर एक जैसा अप्लाई नहीं हो सकता। जैसे एक दवाई सभी को नहीं दे सकता डॉक्टर, वैसे ही क्या है, ये भी ये चीज़ है मार्गदर्शन की। जिस व्यक्ति के साथ जो परिस्थिति होती, कोई नौकरी कर रहा है, कोई कहना चाहिए हाउसवाइफ है, कोई और किसी प्रॉब्लम से घिरा हुआ है, तो कहने का मतलब ये है कि जिसकी जो कंडीशन है उसके हिसाब से उनको मार्गदर्शन करना पड़ता है, गाइड करना पड़ता है। इसलिए कहा जाता है कि आप बात करिए, मार्गदर्शन प्राप्त करिए। मिलते हैं अगले पॉडकास्ट में। धन्यवाद।